हेलो स्टूडेंट्स, Devendra Academy में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में मैं आपको विज्ञान की प्रमुख शाखाओं के बारे में बताऊंगा कि विज्ञान की कितनी शाखाएं होती हैं, कौन सी शाखा का क्या नाम है और उस शाखा में किन चीज़ों का अध्ययन किया जाता है। तो देखिए, सबसे पहली इसमें कुछ हमारी तीस तीसक शाखाएं हैं, इसमें तीस बत्तीस के समथिंग कुछ शाखाएं जिनमें कुछ ना कुछ मतलब अलग अलग चीज़ों का अध्ययन किया जाता है। जैसे कि हमारी जो पहली शाखा है साइटोलॉजी, उसमें साइटोलॉजी में कोशिकाओं का अध्ययन किया जाता है। दूसरी शाखा है एनाटॉमी, एनाटॉमी में शरीर की आंतरिक संरचना का अध्ययन किया जाता है। तीसरा आस्ट्रियोलॉजी, आस्ट्रियोलॉजी में अस्थियों का अध्ययन किया जाता है। चौथा है जेनेटिक्स, जेनेटिक्स में अनुवांशिक गुणों का अध्ययन किया जाता है। पांचवा है न्यूरोलॉजी, न्यूरोलॉजी में तंत्रिका तंत्र का अध्ययन किया जाता है। टॉक्सिकोलॉजी, टॉक्सिकोलॉजी में विषैली पदार्थों का अध्ययन किया जाता है। इसके बाद है सातवां ओडोंटोलॉजी, इसमें दांतों का अध्ययन किया जाता है। आठवीं हमारी जो शाखा है विज्ञान की वो है जेरेंटोलॉजी, जेरेंटोलॉजी में वृद्धावस्था का अध्ययन किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए आठवीं नौवीं शाखा देख लीजिए। नौवीं जो हमारी शाखा है, नौवीं जो हमारी शाखा है वो है हमारी गायनोकोलॉजी, गायनोकोलॉजी में प्रसूति विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। इसके बाद दसवीं देखिए कार्डियोलॉजी, जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कार्डियो, इसका मतलब कार्डियो का मतलब हृदय से रिलेटेड है ना, तो कार्डियोलॉजी में हृदय का अध्ययन किया जाता है। ग्यारहवीं जो हमारी विज्ञान की शाखा है ऑक्टोमेटिक्स, ऑक्टोमेटिक्स में आँख का अध्ययन किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए, इसके बाद है हमारी जो बारहवीं हमारी जो शाखा है विज्ञान की वो है टेनोलॉजी। टेनोलॉजी, अब इसको भी देख लीजिए तो टेनोलॉजी में, टेनोलॉजी में हमारा नाक का अध्ययन किया जाता है। टेनोलॉजी में क्या किया जाता है? टेनोलॉजी में नाक का अध्ययन। इसके बाद तेरहवीं जो हमारी शाखा है डर्मेटोलॉजी, इसमें हम त्वचा का अध्ययन किया जाता है। आर्नियोलॉजी में पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। एंटोमोलॉजी में कीट पतंगों का अध्ययन किया जाता है। मछली एकिथियोलॉजी, इसमें मछलियों का अध्ययन किया जाता है। न्यूमिस्मेटिक्स, न्यूमिस्मेटिक्स में सिक्कों या मुद्राओं का अध्ययन किया जाता है। क्रिप्टोग्राफी, क्रिप्टोग्राफी में गुप्त लेखन का अध्ययन किया जाता है। कास्मोलॉजी, कास्मोलॉजी में ब्रह्मांड का अध्ययन किया जाता है। एंथोलॉजी, एंथोलॉजी में फूलों या पुष्पों का अध्ययन किया जाता है। पोमोलॉजी, पोमोलॉजी में फलों का अध्ययन किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए आप, इसके बाद है क्या, बाईसवां देख लीजिए, बाईसवीं में क्या है पेडोलॉजी, पेडोलॉजी में होता है हमारा मृदा का अध्ययन। पैलियो पैलियोन्टोलॉजी, पैलियोन्टोलॉजी में जीवाश्मों का अध्ययन किया जाता है। फाइकोलॉजी, फाइकोलॉजी में शैवाल का अध्ययन किया जाता है। माइकोलॉजी, माइकोलॉजी में किया जाता है कवकों का अध्ययन। इसके बाद देख लीजिए पच्चीस शाखाएं हमारी हो चुकी हैं विज्ञान की। इसके बाद छब्बीसवीं शाखा देख लीजिए, छब्बीसवीं जो हमारी शाखा है वो है आफियोलॉजी। आफियोलॉजी में सांपों का अध्ययन किया जाता है। सौरोलॉजी, सारोलॉजी में छिपकली का अध्ययन किया जाता है। मिनरेलोलॉजी, मिनरेलोलॉजी में खनिजों का अध्ययन किया जाता है।
डेंड्रोक्रोनोलॉजी, डेंड्रोक्रोनोलॉजी में वृक्षों के वार्षिक वलयों का अध्ययन किया जाता है। तीसरा है लिथोलॉजी, लिथोलॉजी में पत्थर एवं चट्टानों का अध्ययन किया जाता है। डेन डेंड्रोलॉजी, डेंड्रोलॉजी में वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है। ऑन्कोलॉजी, ऑन्कोलॉजी में कैंसर का अध्ययन किया जाता है। एग्रो एस्ट्रोलॉजी, एग्रो एस्ट्रोलॉजी में घास का अध्ययन किया जाता है। तो ये बत्तीस जो मैंने आपको शाखाएं बताई हैं, तैंतीस शाखाएं विज्ञान की शाखाएं हैं, जिनमें अलग अलग शाखाओं में अलग अलग चीज़ों का अध्ययन किया जाता है। तो ये है रही हमारी विज्ञान की शाखा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में अधिक से अधिक दोस्तों में शेयर कर दीजिए। Thank you.